नमस्कार दोस्तों, फिर से एक बार स्वागत है आपका अपने चैनल पे। आप देख रहे हैं Login Computers और दोस्तों मेरा नाम है अनूप। तो आज का जो टॉपिक है हमारा वो है हार्ड डिस्क से रिलेटेड कि हार्ड डिस्क अगर आपकी ख़राब हो जाए या ख़राब हो रही हो तो आप कैसे उसका हेल्थ पता कर पाओगे, तो उसी पे आधारित है आज का वीडियो। तो इस वीडियो में मैं पूरी जानकारी दूंगा आपको कि आपका हार्ड डिस्क कैसे ख़राब होता है और अगर हार्ड डिस्क ख़राब होता है तो आप कैसे डेटा बैकअप ले सकते हैं और अपने हार्ड डिस्क का स्टेटस पता कर सकते हैं कि कितने सेक्टर आपके ख़राब हो चुके हैं, कितनी परसेंट हार्ड डिस्क आपकी ख़राब हो चुकी है और कितना सही चल रहा है और क्या-क्या प्रिकॉशन है। ये सारी चीज़ें इस वीडियो में बताऊंगा और इसमें एक टूल्स के हेल्प से मैं आपको देखना बताऊंगा कि कैसे आप अपने हार्ड डिस्क की स्टेटस चेक कर सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को, चलते हैं अपने सिस्टम के स्क्रीन पे और आपको दिखाते हैं कैसे क्या कुछ करना है। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को, लेट्स गो। तो दोस्तों हम आ चुके हैं अपने सिस्टम के स्क्रीन पे और आप देख सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को मेरे सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि मैं आईटी से रिलेटेड वीडियो लाते रहता हूँ, टेक्निकल टिप्स, सर्वर, नेटवर्क, इन सब से रिलेटेड वीडियो लाते रहता हूँ। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को और चलते हैं गूगल पे। गूगल पे आपको सर्च कर लेना है हार्ड डिस्क स्कैन या HDDScan, तो आपको ये वेबसाइट मिल जाएगी। फर्स्ट बार इसको क्लिक कर लेना है और क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ इसका वेबसाइट ओपन हो चुका है और यहाँ हार्ड डिस्क स्कैन के बारे में पूरी डिटेल दी गई है कि आप कैसे अपने हार्ड ड्राइव को टेस्ट कर सकते हो। और आपको बता दूं ये एक एकदम फ्री सॉफ्टवेयर है जिसकी मदद से आप अपने हार्ड डिस्क का हेल्थ स्टेटस चेक कर सकते हो और भी रिपोर्ट भी निकाल सकते हो आप बहुत आसानी से इससे। और अगर आपका हार्ड डिस्क फेलुअर है तो वो काम नहीं करेगा। अगर आपके हार्ड डिस्क की कोई आवाज़ आ रही है या वर्क नहीं कर रहा है सही से, तो आप उसको अगर थोड़ा सा भी ऑन हो रहा है या चल रहा है तो आप उसके डेटा का बैकअप खुद से ले सकते हैं, और नहीं तो आप अ, किसी डेटा रिकवरी कंपनी या प्रोफेशनल से संपर्क कर सकते हैं, डेटा अगर आपका इम्पोर्टेंट है तो। बाकी आप देख सकते हैं इसकी कैपेबिलिटी और रिक्वायरमेंट क्या है, आप पूरी ये सब डिटेल पढ़ सकते हैं। ये कौन से स्टोरेज डिवाइस को सपोर्ट करता है, यहाँ पे आईडी, साटा, एक्सटर्नल, यूएसबी सारे कुछ लगभग सपोर्ट करता है ये। तो आपको ये सॉफ्टवेयर सारे डिवाइसों पे वर्क करेगा, चाहे वो एसएसडी हो, पेन ड्राइव हो या एक्सटर्नल हो, इंटरनल हो, कोई भी हो, उस पर ये वर्क करेगा। आप देख सकते हैं इंटरफेस भी इसका फर्स्ट इस तरह से है। तो चलिए हम इसको डाउनलोड कर लेते हैं। डाउनलोड पे क्लिक करते ही ये हमसे लोकेशन पूछेगा, तो हम लोकेशन पे इसको दे देंगे। मैं अपना पिक्चर वाला लोकेशन दे देता हूँ ताकि ढूंढने में आसानी रहेगी। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे तीन एम बी, चार एम बी के आसपास सेटअप है। तो ये जिप फाइल में आता है यहाँ पे, तो आप जिप फाइल को किसी भी अनजिप पर से एक्सट्रैक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे मेरा विन जिप है, तो यहाँ पे मैं एक्सट्रैक्ट फाइल कर लेता हूँ। तो हमारा ये फोल्डर ओपन हो चुका है, हो चुका। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि ये सॉफ्टवेयर सिस्टम पे इंस्टॉल नहीं होता, केवल रन होता है। तो आप देख सकते हैं सिंपली एडमिनिस्ट्रेटर के थ्रू इसको रन कर लेना है और यहाँ पे एग्री पे क्लिक करोगे, लाइसेंस टर्म लाइसेंस एक्सेप्ट करना होगा आपको। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे ओपन हो चुका है हमारा हार्ड डिस्क स्कैनर सॉफ्टवेयर और यहाँ पे मेरी हार्ड डिस्क डिटेक्ट हो चुकी है। मेरे सिस्टम में तीन हार्ड डिस्क हैं, तो यहाँ तीनों हार्ड डिस्क हो रही है। तो मैं किसी एक की टेस्टिंग कर लेता हूँ। तो यहाँ पे अगर टेस्ट पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे कुछ ऑप्शन दिखेंगे आपको, वेरीफाई, रीड, बटरफ्लाई और इरेज। तो यहाँ पे verify read data without transfer, तो आप अपने हार्ड डिस्क की रीड डेटा जो है वो चेक कर सकते हो कि रीड डेटा की स्पीड क्या है और कोई बैड सेक्टर तो नहीं है, तो आप चेक कर सकते हो यहाँ से बहुत ही आसानी से। तो चलिए मैं कोई एक ऑप्शन पे क्लिक करके दिखा देता हूँ, आप टेस्ट कर लेते हैं यहाँ पे वेरीफाई। तो इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है, तो नीचे आपका एक टास्क ऐड हो जाएगा और इस अभी एग्जीक्यूटिंग हो रहा है। इस पर अगर राइट क्लिक करके आप देखना चाहो तो डिटेल देख सकते हो कि कैसे रीड राइट चल रहा है। इस पर यहाँ पे रीड हमारा और टास्क वेरीफाई हो रहा है। ये काफ़ी लंबा प्रोसेस है, बहुत टाइम लगाएगा। इसमें सेक्टर की भी जानकारी मिलेगी, कौन कितना परसेंट सेक्टर सही है और ख़राब है। जितने ग्रे कलर में वाइट कलर जैसे दिख रहे हैं ये सारे ओके हैं और बाकी कलर थोड़े थोड़े से डैमेज हैं। बाकी नीचे जो ब्लू कलर है, अगर ब्लू कलर कहीं पे आ रहा है तो वो बैड सेक्टर है हमारा। तो इस तरह से आप पूरी हार्ड डिस्क को चेक कर सकते हो। यहाँ पे बैड सेक्टर आपको दिखाई दे देंगे, तो इस तरह से चेक कर सकते हो आप। तो ये काफ़ी लंबा प्रोसेस है, बहुत टाइम लेता है, तो मैं यहाँ पे इस प्रोसेस को पूरा नहीं दिखा पाऊँगा, तो इसको मैं स्टॉप कर लूँगा यहाँ पे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे वाइट कलर है, ग्रे कलर है, ब्लैक कलर है और ग्रीन कलर है, ऑरेंज कलर, रेड और ब्लू कलर। ब्लू कलर जो है वो बैड सेक्टर का सिंबल है, तो जितने अगर ब्लू कलर आपको दिखेंगे तो बैड सेक्टर में आएंगे। अभी तक जितनी भी स्कैनिंग हुई है इसमें तो मेरा कोई भी बैड सेक्टर अभी तक आया नहीं है, आप देख सकते हैं। तो इस तरह से आप चेक कर सकते हो अपने हार्ड डिस्क को। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे हमारा एक परसेंट स्कैन हो गया है, जो कि काफ़ी टाइम लिया है एक परसेंट में ही। तो अगर हंड्रेड परसेंट हुआ तो कम से कम मुझे लगता है एक घंटे लग जाएगा। तो मैं यहाँ पे इसको कैंसिल कर दे रहा हूँ स्टॉप करके, और देख सकते हैं आप। तो ये कैंसिल करने के बाद मैं कट कर दूँगा। आप चाहे तो यहाँ से रिपोर्ट भी निकाल सकते हो, हम आपका पूरा रिपोर्ट निकल जाएगा। तो इस तरह से आप टेस्ट कर सकते हो रीड राइट की स्टेटस। और यहाँ पे और टूल्स के भी ऑप्शन है यहाँ पे, तो टूल्स पे देख लेते हैं क्या है। यहाँ पे drive ID write identity data है, यहाँ पे आपको ड्राइव की आईडी निकल जाएगी अगर यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो। तो आप देख सकते हैं ड्राइव आईडी पे क्लिक करते ही हमारा पूरा जो हार्ड ड्राइव है उसका आईडी और क्या-क्या है इसमें वो पूरा डिटेल आपको शो हो जाएगा यहाँ पे। तो आप देख सकते हैं ये क्या क्या चीज़ को सपोर्ट करता है, इसका इन्फॉर्मेशन क्या है आप देख सकते हैं यहाँ पे।
लॉजिकल सेक्टर साइज़ 512 बाइट है और कैसे साइज़ नोट रिपोर्ट रिपोर्ट नहीं हो पाया इसमें। आरपीएम इसका चौवन सौ आरपीएम है। इंटरफेस साटा है हमारा पे कनेक्टेड थ्रू साटा कंट्रोलर्स के थ्रू ये कनेक्ट है हमारा। ये सारी डिटेलें आपको दिख रही है। सीरियल नंबर भी इसका आ जाता है इसमें। तो आप देख सकते हैं ये पे डीएमए सपोर्ट है, फुल सपोर्ट है। तो इस तरह से आप पूरी डिटेल देख सकते हो अपने हार्ड डिस्क का। तो चलिए अब इसको क्लोज करके कुछ और दिखाते हैं क्या क्या इसमें आप देख सकते हो। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप check performance and potential problem, short है ये, एक्सटेंडेड है। एक्सटेंडेड से करोगे तो फुल चेक होगा यहाँ पे, और अगर शॉर्ट पे चेक करोगे तो आपको कम टाइम में परफॉर्मेंस चेक करके यहाँ पे बताएगा। तो आप इस पर क्लिक करोगे तो नीचे टास्क ऐड हो जाएगा और इसको शो डिटेल पे आप चेक करोगे तो आप देख सकते हैं smart sort self test execute status in progress. तो आप देख सकते हैं ये यहाँ पे हंड्रेड परसेंट होने के बाद आपको रिपोर्ट जनरेट करके दे देगा। तो इसको मैं अभी फ़िलहाल स्टॉप कर देता हूँ। अगर पूरा दिखाऊंगा तो वीडियो एक घंटे के आसपास हो जाएगा, ज़्यादा लंबा हो जाएगा प्रोसेस। तो चलिए इस तरह से आप ट्राई कर लेना अगर आप करना चाहो तो। अब यहाँ पे देख सकते हैं टेम्परेचर मोड भी है, आपका हार्ड डिस्क का जो टेम्परेचर है वो शो हो जाएगा यहाँ पे। अगर डिटेल में देखेंगे तो देखिए 29 डिग्री सेल्सियस है यहाँ टेम्परेचर। और इस वाले आइकन से आप इसका जो ब्राइटनेस है कम ज़्यादा कर सकते हो आप, ट्रांसपेरेंसी जिसे बोलते हैं। तो इस तरह के टूल्स हैं और इतनी सारी फीचर्स है इसमें। तो आप देख सकते हैं मेरे तीन हैं इसमें हार्ड डिस्क लगा तो मैं दूसरे दूसरा मेरा एस एस डी है इसका दिखा देता हूँ। तो ये देखिए फोर्टी डिग्री सेल्सियस आ रहा है, इसका टेम्परेचर थोड़ा ज़्यादा है। तो अब अगर मैं आपको फाइनल दिखाऊं तो ये देखिए स्मार्ट जनरल हेल्थ इंफॉर्मेशन है, इसके थ्रू आप पूरे हार्ड डिस्क का हेल्थ निकाल सकते हो। आप देख सकते हैं यहाँ पे ये जो स्टेटस दिखा रहा है स्टेट ग्रीन कलर में, अगर ग्रीन की जगह पे कोई और कलर आए तो आप समझ लेना कि आपकी हार्ड डिस्क की जो हेल्थ है वो ख़राब हो रही है और आपका टाइम आ गया है हार्ड डिस्क का बैकअप रख लेने का। तो आप बैकअप ज़रूर रख लेना हार्ड डिस्क का सेफ्टी के तौर पे, नहीं तो आपकी हार्ड डिस्क कभी भी जा सकती है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इसकी रिपोर्ट को हम डाउनलोड भी कर सकते हैं, एज ए प्रिंट करके पीडीएफ में सेव कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे इसको सेव कर लेता हूँ। अगर किसी को भेजनी हो आपको हार्ड डिस्क की रिपोर्ट, अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप इस तरह से सेव करके भेज सकते हो। तो कोई प्रोफेशनल जो भी होगा इससे रिलेटेड वो आपको बता देगा आपका हार्ड डिस्क कितने परसेंट ख़राब हुई है, कितने परसेंट सही है। तो सिंपल सी समझने वाली बात है, अगर ग्रीन नहीं आ रहा है, ग्रीन के अलावा ऑरेंज ब्लू कोई भी कलर आ रहा है, दूसरा स्टेट आ रहा है, तो समझो आपकी हार्ड डिस्क ख़राब होना शुरू हो गया है। तो यहाँ पे हमारे हार्ड डिस्क का स्टेटस बिल्कुल ओके है। तो यहाँ पे हम हार्ड डिस्क का जो भी नेम है फाइल नेम से सेव कर लेते हैं, हार्ड डिस्क हेल्थ रिपोर्ट के नाम से इसको सेव कर लेते हैं। शायद स्पेलिंग मेरी मिसमैच हो रही है, तो चलिए स्पेलिंग को मैं सही कर लेता हूँ हेल्थ को।
H E L T H health report, hard disk health report के नाम से मैंने सेव कर लिया इसको। तो सेव पे क्लिक करते ही हमारा सेव हो जाएगा। तो अब चलते हैं और चेक कर लेते हैं क्या हमारा डॉक्यूमेंट में सेव हुआ। तो आप देख सकते हैं H D D health report ये रहा हमारा, और इस पर हम क्लिक करेंगे अभी तो ये हमारा ओपन हो जाएगा। तो आप इस रिपोर्ट को किसी को भी भेज सकते हो। तो यहाँ पे मेरी हार्ड डिस्क बिल्कुल ओके कंडीशन में है। अगर आप अपना चेक कर लेना, अगर आपका हार्ड डिस्क ख़राब होगा तो वो ग्रीन कलर में नहीं आएगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में यही था। तो आपको कैसा लगा वीडियो ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। और ये चैनल है मेरा, इस सब्सक्राइब बटन को दबा के सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और अपने टेक्निकल दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। मैं ऐसी वीडियो लाते रहता हूँ। तो चलिए मिलता हूँ नए टॉपिक के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय।